नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से लाल बत्ती और zebra crossing पार करने पर भी भरना पड़ेगा जुर्माना। Motihari में पीएफआई के सदस्यों को लेकर NIA की छापेमारी। Patna Metro में सफर के दौरान यात्रियों को इस वजह से नहीं लगेंगे झटके। मॉडिफाइड silencer वाली बाइक अब होगी जब्त। Salman Butt ने रोहित शर्मा और ईशान किशन को लेकर दिया भड़काऊ बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से लाल बत्ती और zebra crossing पार करने पर भी भरना पड़ेगा जुर्माना। राज्य में ट्रैफिक नियम को सुदृढ़ बनाने के लिए कई नियम लागू किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब एक और नया नियम लागू किया गया है, जिसके अंतर्गत अगर ट्रैफिक सिग्नल लाल हो और zebra crossing से पहले गाड़ी नहीं रोकी जाती है तो वाहन मालिक को पाँच हजार रुपए का जुर्माना देना होगा। बता दें कि आज यानी कि 5 अगस्त से यह नियम लागू हो चुके हैं, जिसके तहत लाल सिग्नल होने पर केवल पैदल यात्री ही सड़क पार कर सकेंगे और उस दौरान बाकी सभी वाहन zebra crossing से दूर होने चाहिए। मालूम हो कि नियम तोड़ने पर जो पाँच हजार रुपए के जुर्माने लगाए जाएंगे उसे वाहन मालिक के द्वारा तीन महीने के अंदर जमा करना होगा। पुलिस अधिकारियों के अनुसार लोगों को यातायात नियमों के प्रति जागरूक करने और होने के लिए कुछ दिनों तक छूट दी गई थी। अब आज से उक्त नियम का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगाया जाएगा। Motihari में पीएफआई के सदस्यों को लेकर NIA की छापेमारी। बिहार के Motihari के चकिया थाना क्षेत्र के वार्ड 21 ऑफिसर कॉलोनी में आज सुबह सुबह प्रतिबंधित इस्लामिक संगठन पीएफआई को जड़ से खत्म करने के लिए NIA के द्वारा छापेमारी की गई, जिससे कि लोगों के बीच हड़कंप का माहौल बन गया। बता दें कि इस दौरान NIA के द्वारा यहां के प्रोफेसर कॉलोनी में छिपे दो पीएफआई के सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है, जिससे फिलहाल चकिया थाना में पूछताछ की जा रही। मालूम हो कि NIA के द्वारा जिन दो युवक को गिरफ्तार किया गया है उसकी पहचान सैयद रेजा और मोहम्मद कैफ के रूप में की गई है। इसके साथ इनके पास से एक देसी कट्टा भी बरामद किया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी Motihari एसपी कांतेश कुमार मिश्र के द्वारा दी गई है। Patna Metro में सफर के दौरान यात्रियों को इस वजह से नहीं लगेंगे झटके। इन दिनों Patna Metro के निर्माण कार्य में काफी तेजी आ गई है और बहुत जल्दी बिहार के लोग भी मेट्रो का मजा ले पाएंगे। बता दें कि Patna Metro पर सफर के दौरान यात्रियों को झटके नहीं लगेंगे और साथ ही ऊर्जा की भी बचत होगी, क्योंकि Patna Metro रेल प्रोजेक्ट के सभी स्टेशन और डिपो में बेहतर समन्वय व संचार के लिए सर्वोत्तम कम्युनिकेशन बेस्ड ट्रेन कंट्रोल प्रणाली का अपनाया जाएगा। मालूम हो कि इसकी वजह से यात्रियों को सफर काफी आसान होगा। वहीं इस प्रणाली के ऑटोमेटिक स्पीड रेगुलेशन के कारण अनावश्यक रूप से गति बढ़ाने और ब्रेक लगाने की भी जरूरत नहीं होगी, जिससे कि ऊर्जा की बचत होगी और सफर में अनावश्यक झटके भी यात्रियों को नहीं लगेंगे। बता दें कि इस प्रणाली के अंतर्गत ट्रेनों के संचालन और रियल टाइम निगरानी शामिल होने से दुर्घटनाओं व मेट्रो ट्रेनों में टक्कर को रोकने में भी मदद मिलती है।
मॉडिफाइड silencer वाली बाइक अब होगी जब्त। बिहार के परिवहन आयुक्त बी कार्तिकेय धनजी के द्वारा विशेष निर्देश जारी करते हुए कहा गया है कि अब सड़कों पर बाइकों से मॉडिफाइड silencer से गोलियों की तरतराहट जैसी आवाज निकालने वालों पर परिवहन विभाग की ओर से सख्ती बरती जाएगी। बता दें कि अब ऐसे वाहनों को जब्त कर एमवीआई एक्ट के तहत कड़ी कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि इस संबंध में परिवहन मुख्यालय की ओर से राज्य के प्रत्येक जिले के डीटीओ, एमवीआई और ईएसआई को निर्देश दे दिया गया है। बता दें कि परिवहन आयुक्त द्वारा कहा गया है कि इस तरह के वाहनों की आवाज वाहन चलाते समय विचलित कर देती है, जिससे सड़क पर अक्सर दुर्घटना होती है या दुर्घटना होने की प्रबल संभावना होती है। यही वजह है कि मुख्यालय की ओर से इन वाहनों के चालक पर सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया। वहीं मुख्यालय की ओर से ऐसे वाहन चालकों पर कार्रवाई करने के बाद रिपोर्ट की भी मांग की गई है ताकि उसकी समीक्षा की जा सके। राजधानी में बन रहे Bapu Tower में जाने Mahatma Gandhi से जुड़े इतिहास की कहानी। बिहार की राजधानी पटना के गर्दनी बाग स्टेडियम के पास Bapu Tower का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें बिहार के लोग बापू के चंपारण सत्याग्रह से जुड़ी स्मृतियों के दर्शन होंगे, साथ ही उनसे जुड़े पूरे इतिहास की भी जानकारी हासिल कर सकेंगे। बता दें कि इस Bapu Tower का निर्माण कुल अठहत्तर दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए की लागत से किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार से ही Mahatma Gandhi के द्वारा अपने सत्याग्रह की शुरुआत की गई थी। मालूम हो कि इस Bapu Tower की ऊंचाई 120 फीट होगी। इस टावर को सात एकड़ जमीन में बनाया जा रहा, जबकि पास के ही पांच एकड़ जमीन में एक पार्क भी विकसित किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह टावर बिहार का सबसे ऊंचा टावर होगा। Bapu Tower का आकार गोलाकार होगा और इसके बाहर के दीवारों पर तांबे के आवरण का इस्तेमाल किया जा रहा। राज्य में इस दिन से शुरू होगी फाइलेरिया रोधी दवा खिलाने की विशेष अभियान। आगामी 10 अगस्त से राज्य के 14 जिलों में स्वास्थ्य कर्मी के द्वारा फाइलेरिया रोधी दवा खिलाने के विशेष अभियान की शुरुआत की जा रही है, जिसके तहत स्वास्थ्य कर्मी घर घर जाकर लोगों को दवा खिलाने का काम करेंगे। बता दें कि इस विशेष अभियान के तहत आंगनबाड़ी केंद्र, health and wellness centre, school, panchayat, PHC, CHC सहित मेडिकल कॉलेजों पर बूथ लगाकर फाइलेरिया रोधी दवा खिलाए जाएंगे, जिसमें से मेडिकल कॉलेज और हेल्थ फैसिलिटी पर 14 दिनों के लिए बूथ लगाया जाएगा, तो वहीं स्कूल सहित अन्य सार्वजनिक स्थानों पर केवल तीन दिनों के लिए बूथ लगाए जाएंगे। मालूम हो कि इस विशेष अभियान के तहत कुल पाँच करोड़ साठ लाख लोगों को दवा खिलाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। वहीं अभियान के दौरान पेन का इस्तेमाल किया जाएगा ताकि एक ही व्यक्ति दो बार दवा का सेवन न कर पाए। Power star Pawan Singh Saregama Hum Bhojpuri के पांच फिल्मों में आएंगे नजर। सारेगामा म्यूजिक कंपनी के सीएमडी विक्रम मेहरा के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी गई जानकारी के अनुसार भोजपुरी फिल्मों के Power Star पवन सिंह बहुत जल्द ही सारेगामा हम भोजपुरी की पांच फिल्मों में नजर आने वाले हैं। बता दें कि यह पांचों फिल्म सारेगामा हम यूडली फिल्म्स के साथ मिलकर करेगी। मालूम हो कि पवन सिंह जिन पांच फिल्मों में नजर आने वाले हैं उनमें हिदायत खान, योगी, रुद्र, सनक और बिहार है।
वहीं उनके इस फिल्म को लेकर पवन सिंह के द्वारा कहा गया कि इस फिल्म के लिए वे काफी उत्साहित है। सारेगामा टीम ने सोच से आगे बढ़कर काम किया है, इनकी टीम बेहद जबरदस्त है। इसके अलावा सारेगामा सीएमडी विक्रम मेहरा के द्वारा कहा गया कि कुछ साल पहले जब हमने भोजपुरी के गानों के लिए एक मंच बनाया था, तब भी लोगों ने हमसे यही पूछा था। जब हमने कारवा का कॉन्सेप्ट लेकर आए तब भी लोगों ने कहा कि डिजिटल एज में डिब्बे की क्या जरूरत, लेकिन हमने अपनी मेहनत और लगन से अपना रास्ता खुद बनाया, यहाँ भी करेंगे। बिहार के सरकारी स्कूलों को लेकर सर्वे में हुआ चौंकाने वाला खुलासा। बिहार के सरकारी स्कूलों में किए गए सर्वे से यह खुलासा हुआ है कि A N Sinha institute of social studies में भारत में शिक्षा की स्थिति पर किए गए सर्वेक्षण कहाँ है बच्चे के दौरान बमुश्किल 20 प्रतिशत छात्र उपस्थित थे। बता दें कि सर्वेक्षण एक गैर सरकारी संगठन जन जागरण शक्ति संगठन द्वारा आयोजित किया गया था। मालूम हो कि इस सर्वेक्षण रिपोर्ट में कहा गया है कि प्राथमिक कक्षाओं में नामांकित केवल तेईस प्रतिशत बच्चे सर्वेक्षण के समय कक्षाओं में उपस्थित थे, जबकि लगभग बीस प्रतिशत छात्र उच्च प्राथमिक कक्षा में उपस्थित थे। सर्वेक्षण रिपोर्ट में दावा किया गया है कि शिक्षक नियमित रूप से छात्रों की उपस्थिति बढ़ाते हैं, फिर भी पंजीकृत उपस्थिति केवल चालीस से चौवालीस प्रतिशत है। स्कूलों में छात्र शिक्षक अनुपात आरटीआई अधिनियम प्रावधानों से कम है। बता दें कि यह सर्वेक्षण इस साल जनवरी और फरवरी महीने के दौरान आयोजित किया गया था। संसद में नीतीश कुमार पुस्तक में cm Nitish के इन बातों का है जिक्र। बीते दिन बिहार की राजधानी पटना के जगजीवन राम संसदीय एवं राजनीतिक शोध संस्थान में पांच खंडों में साहित्य संसद प्रकाशन से प्रकाशित पुस्तक संसद में नीतीश कुमार का विमोचन किया गया। इस दौरान संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी और ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव आदि शामिल रहे। बता दें कि इस पुस्तक में उन्नीस सौ नवासी से दो हज़ार पाँच तक नीतीश कुमार के संसद और केंद्रीय मंत्री रहने के दौरान संसद में विभिन्न मुद्दों पर दिए गए भाषण का संग्रह है। मालूम हो कि इस पुस्तक के पहले खंड का नाम कृषि प्रधान भारत है, जिसमें संसद में नीतीश कुमार के द्वारा कृषि के बारे में दिए वक्तव्यों का संकलन है। वहीं दूसरे खंड का नाम भारतीय रेलवे है, जिसमें नीतीश कुमार के द्वारा रेलवे के बारे में दिए गए भाषण है। तीसरे खंड का नाम विकासशील भारत है, जिसमें नीतीश कुमार का नजरिया है। चौथे खंड का नाम भारतीय समाज है, जिसमें नीतीश कुमार के द्वारा विभिन्न मुद्दों को लेकर किए गए जिक्र हैं। वहीं अंतिम पांचवा खंड का नाम भारतीय राजनीति है, जिसमें नीतीश कुमार के द्वारा अपने भाषणों के राजनीतिक स्थिति को लेकर किए गए जिक्र शामिल हैं। Prashant Kishor का cm Nitish और उनकी पार्टी पर जोरदार हमला। जन सुराज पदयात्रा के सूत्रधार Prashant Kishor ने समस्तीपुर के रोसड़ा ब्लॉक में बातचीत करते हुए कहा कि नीतीश कुमार को इस बात का अहंकार है कि वोट मेरे पास हो ना हो, किसी को भी जनता वोट देगी, मुख्यमंत्री हम भी बनेंगे। जनता वोट किसी को देगी, जुगाड़ लगाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बन जाएंगे। नीतीश कुमार के इस अहंकार को जनता इतने सिरे से खत्म करेगी कि जेडीयू का नाम लेने वाला कोई नहीं बचेगा, आप लिख कर रख लीजिए। मैं पदयात्रा करते समय लोगों के अंदर जो गुस्सा देख रहा हूँ नीतीश कुमार के प्रति, वो भयावह है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जिस तरीके से सरकार चला रहे हैं, आज जो पटना जाता है उन पर नीतीश कुमार लाठीचार्ज करवा देते हैं। पटना कोई अगर मांग लेकर चला गया तो उसे बेवकूफ कह देते हैं। नीतीश कुमार दो हज़ार पंद्रह के बाद कई बार पलटी मारकर अपना हित अहित कर चुके हैं। आज समाज का हर वर्ग जान गया है कि नीतीश कुमार को किसी से मतलब नहीं है, बस इन्हें मुख्यमंत्री बने रहना है और फेविकॉल लगाकर कुर्सी से चिपके रहना है।
508 रेलवे स्टेशनों के जीर्णोद्धार पर ललन सिंह का पीएम मोदी पर निशाना। कल यानी कि 6 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश के 508 स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखी जाएगी। इसको लेकर जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा ट्वीट करते हुए पीएम मोदी पर निशाना साधा गया है। उन्होंने कहा कि आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 508 रेलवे स्टेशनों के जीर्णोद्धार का शिलान्यास करने वाले हैं, जो इस देश की जनता को छलने का एक नया प्रयोग है। प्रधानमंत्री जी यह तो बताइए कि अट्ठाईस मई दो हज़ार तेईस को नए संसद भवन का उद्घाटन तो आपने बड़े धूमधाम से किया था, लेकिन उसका दरवाजा आज तक नहीं खुला है। नए संसद के गेट पर संतरी खड़ा है, किसी को अंदर जाने की अनुमति नहीं है, क्योंकि जिस अधूरे भवन का उद्घाटन आपने कर दिया उसका भेद खुल जाएगा। इंडिया की तीसरी बैठक होगी इस दिन। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सभी विपक्षी पार्टियों को एक करने की कोशिश रंग ला रही है। बता दें कि विपक्षी दलों जिनका नाम इंडिया रखा गया है, उनकी दो बैठक बहुत ही शांति ढंग से समाप्त हो चुकी है। तो वहीं अब तीसरी बैठक बहुत जल्द ही मुंबई में होने वाली है। मालूम हो कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार विपक्षी दलों की मुंबई में होने वाली यह बैठक 25 और 26 अगस्त को न होकर अब 31 अगस्त से 1 सितंबर तक होगी। बता दें कि ऐसा कहा जा रहा है कि इस बैठक में संयोजक पर फैसला लिया जा सकता है और इसके साथ ही समन्वय समिति का भी गठन किया जा सकता। विपक्षी गठबंधन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इकतीस अगस्त को विपक्षी नेताओं के लिए नाइट डिनर रखा गया है। वहीं फिर एक सितंबर को दिन में औपचारिक बैठक होगी और फिर शाम में संयुक्त रूप से प्रेस वार्ता की जाएगी। सलमान बट्ट ने रोहित शर्मा और ईशान किशन को लेकर दिया भड़काऊ बयान। पाकिस्तान टीम के पूर्व कप्तान सलमान बट्ट के द्वारा अपने यूट्यूब चैनल पर वेस्टइंडीज के खिलाफ दो मैचों की टेस्ट सीरीज के दौरान ईशान किशन के शानदार प्रदर्शन को देखते हुए उन्हें प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट का खिताब दिए जाने पर अपनी प्रतिक्रिया दी गई। उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल सहमत हूं कि ईशान के साथ भारत का प्रयोग भ्रमित करने वाला था। एक व्यक्ति को दो सौ रन बनाने के बाद बाहर कर दिया गया, इसका क्या मतलब है? या तो वे इस तथ्य को स्वीकार करें कि वह दूसरा विकल्प है, भले ही वह एक ही पारी में एक हजार रन बनाता हो। वर्तमान में यह भावना है कि आप कुछ भी करें, आप दूसरा विकल्प होंगे। वह अब बेंच स्ट्रेंथ स्तर का नहीं है, वह उससे कहीं अधिक है। दूसरे मैं स्वीकार करता हूं कि रोहित एक बड़े खिलाड़ी हैं, लेकिन कुछ खिलाड़ी ऐसे भी हैं जो लंबे समय से टीम में हैं, लेकिन जब उन पर दबाव आता है तो वे अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते। विशेष रूप से नॉकआउट चरणों में यह एक ऐसी चीज है जिस पर काम करना होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की पढ़ाई करेंगे CBSE के नौवीं और दसवीं के छात्र। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मांग को देखते हुए अब CBSE के द्वारा भी अपने सिलेबस में बड़ा बदलाव किया गया है, जिसके तहत अब CBSE स्कूलों में कक्षा नौवीं से दसवीं की पढ़ाई कर रहे छात्र अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की पढ़ाई कर सकेंगे। बता दें कि इसको नई शिक्षा नीति के तहत शामिल किया गया है। वहीं इस संबंध में CBSE के द्वारा भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बोर्ड की ओर से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समेत कुल तैंतीस विषयों की लिस्ट तैयार की गई है। मालूम हो कि इससे पहले शिक्षा विभाग के निर्देश पर कक्षा छठी और आठवीं के छात्रों को कोडिंग की शिक्षा दी जा रही है।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, राजकिशोर महतो, कमलेश शर्मा, अमन कुमार, मोहम्मद शकीर हुसैन, कुमार उमेश बिंद, अनिल राम, समित यादव, धनंजय कुमार, कन्हैया कुमार, जमशेर आलम, कमलेश कुमार, बाबूलाल शर्मा, भान प्रकाश मौर्य, नीभा यादव, सत्येंद्र शाह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भारत और वेस्टइंडीज के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मुकाबले में किस टीम का पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।